स्वागत है दोस्तों, आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आपने थंबनेल देखा होगा, उसी के बारे में कुछ बात करेंगे। पोस्टपोन्ड मैंने क्यों कहा है, क्योंकि चांसेस हैं कुछ, और पोस्टपोन्ड का मतलब सिंपली है कि डेट चेंज आपका होने का चांसेस है। तो यही है कि आपका एक्सटेंड हो सकता है कुछ दिनों के लिए। तो ये वीडियो को अगर आपको समझना है तो पूरा एंड तक ज़रूर देखें, तभी जाके आपको समझ आएगी ये क्यों कहा जा रहा है और सब लोग क्यों कह रहे हैं। देखिए ऐसे ही नहीं कह रहे हैं, कुछ वजह है इसलिए सब लोग कह रहे हैं और वीडियो बना रहे हैं इस पर। जैसे कि rrb clerk इस बार आपका पहले हो गया, आपको जैसे पता होगा, उसके बाद po हुआ। जैसे कि उल्टा होता था पहले, ठीक है, जैसे po होता था फिर clerk होता था, तो इस बार clerk हो गया पहले फिर po हुआ। तो और जो अकॉर्डिंग टू ibps जो मेंशन था कैलेंडर में, कैलेंडर के अनुसार नहीं हुआ। कैलेंडर के अनुसार पहले po होना था फिर clerk होना था, लेकिन नहीं हुआ। तो इसी कारण MainS के डेट में कंफ्यूजन हो गया है कि ट्वेंटी फोर्थ को आपका clerk होगा या po होगा। तो देखिए कुछ कहा नहीं जा सकता अभी, लेकिन एक लॉजिकली 99.9% ये बोल सकते हो कि 24 को आपका po नहीं होगा, 24 को आपका clerk ही होगा, ये लॉजिक के हिसाब से। तो ये देखिए क्या होता है अभी, जैसे और पहला रिजल्ट किसका आएगा, clerk का आने का चांसेस है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू ये, ये सब आपका clerk का रिजल्ट आने का चांसेस है, वो भी फ्राइडे, नेक्स्ट जो फ्राइडे है ना, 99.9% चांसेस जो फ्राइडे तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। एक्चुअली फ्राइडे एक डेट होता है इसलिए। तो अब देखिए क्या होता है, लेकिन ये है कि चेंज होने का चांसेस है 24 और 1 तारीख के बीच। तो होप सो जो होगा एक ही बात है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, एक हफ्ता का डिफरेंस है, तो कोई ज़्यादा बड़ा बात नहीं है। लेकिन चेंज होगा तो क्या है कि po वाले कैंडिडेट को थोड़ा और टाइम मिल जाएगा, एक हफ्ता का टाइम मिल जाएगा। तो आप लोग बस मेहनत करते रहें, अच्छे से पढ़ते रहें, मोटिवेटेड रहें। ये सब होने की बात है, होगी नहीं होनी होगी नहीं होगी अलग बात है, लेकिन एक पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है, इसी कारण ये वीडियो बनाना पड़ा। तो चलिए फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, और कोई डाउट हो तो मैं ज़रूर लेके आऊँगा।